Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है बैकअप प्रोटेक्शंस का बारे में। हमारा जो पावर सिस्टम नेटवर्क में डिफरेंट बैकअप प्रोटेक्शंस फिलॉसफी के हिसाब से क्या-क्या होते हैं, लाइक हमारा लोकल बैकअप प्रोटेक्शन है, रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन है, या नहीं है तो, अ, लोकल बैकअप ब्रेकर प्रोटेक्शन, या इसको LBB प्रोटेक्शन भी बोलते हैं, इसी को ही सर्किट ब्रेकर फेलियर प्रोटेक्शन का नाम पे भी बोलते हैं। ये सारे के सारे टॉपिक्स के बारे में आज की वीडियो में इन डिटेल डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो सबसे पहले बैकअप प्रोटेक्शन को आपको समझने के लिए नॉर्मली मेन प्रोटेक्शन क्या होते हैं, जो बैकअप का ऑपोजिट है, जो मेन है, अगर वो फेल होने से हमको बैकअप काम करना चाहिए तो एक्चुअली मेन प्रोटेक्शन क्या होते हैं। अभी तक हम लोग ऑलरेडी देखा था, जो हमारा फॉर एग्जांपल एक नेटवर्क के कोई भी पावर सिस्टम नेटवर्क में, ठीक है, हमारा जो प्रोटेक्शन में हमारा बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या होते हैं फ्रेंड्स, हमारा सबसे पहले हमको ब्रेकर होना चाहिए, इसी को स्विच गियर का नाम पे भी बोलते हैं, ब्रेकर है, राइट। इसकी बाद है रिले, ये हमारा रिले है, ठीक है। सो रिले को सेंस करने के लिए हमको जो इनपुट्स है वो हमारा इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर से आते हैं, वो हमारा करंट ट्रांसफार्मर है, करंट, करंट के लिए उसको हम लोग सीटी बोलते हैं, और वोल्टेज के लिए वोल्टेज ट्रांसफार्मर्स यूज़ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे हमको एक बार सी टी पी टी से हमको इनपुट आ गया रिले को, रिले को आने के बाद रिले से एक इसका अंदर बिल्डिंग लॉजिक ब्लॉक होगा और वो लॉजिक में वो डिसाइड करेगा इसमें ट्रिप करना है नहीं करना है। अगर ट्रिप करना है तो ये डायरेक्टली ब्रेकर को ट्रिप करेगा थ्रू ट्रिप कॉइल का थ्रू, वो उसको हम लोग इलेक्ट्रिकल ट्रिपिंग बोलते हैं। तो ट्रिपिंग कॉइल का थ्रू इसको ट्रिप करेगा, या नहीं है तो बहुत सारे फिलोसफीज में क्या होते हैं, इस, आ, रिले का आउटपुट से डायरेक्टली ट्रिप नहीं करते हैं, कोई एक ऑक्सिलरी रिले है, किसी को हम लोग एनसी का कोड में 86 रिले बोलते हैं, ठीक है। सो 86 रिले का थ्रू सबसे पहले प्रोटेक्शन ऑपरेट होने से 86 रिले ऑक्सिलरी रिले को ट्रिप करेगा, और वो ऑक्सिलरी रिले ऑपरेट होने से इसका कॉन्टैक्ट से ब्रेकर को ट्रिप करते हैं, और इसको इसीलिए यूज़ करते हैं। इनफैक्ट पहले क्या होता है फ्रेंड्स, हमारा जो रिले है, हमारा इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेस यूज़ करते हैं, उसमें वो, अ, मतलब कोई आपको हैंड रीसेट प्रोविज़न करने के लिए, मतलब हमारा रिले में भी क्या होना चाहिए, कभी भी ये ट्रिप होने से जब तक इसको कोई रीसेट नहीं करेगा तब तक इसका ट्रिपिंग हटना नहीं चाहिए। लेकिन पहले हमारा इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेस में कोई लैचिंग फीचर बोलते हैं इसको, मतलब एक बार ऑपरेट होने से वो उसी कंडीशन पे रह जाना चाहिए, उसी ट्रिप कंडीशन पे रहने रह जाना चाहिए जब तक रीसेट नहीं देगा, ठीक है। इसी को ये लैचिंग फीचर बोलते हैं। पहले इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेस में क्या है, हमको वो फीचर है ही नहीं है, इसीलिए ऑक्सिलरी रिले का थ्रू, वही हमारा जैसे V A J H relay, hand reset auxiliary relays का थ्रू।
वो क्या होता है हमारा कभी भी ऑपरेट होने से वो इसका कांटेक्ट चेंजर हो जाएगा और इससे आपको ब्रेकर ट्रिप हो जाएगा। लेकिन जब तक इसको रीसेट नहीं करोगे तब तक वो इसका कांटेक्ट जाता ही रहेगा, ठीक है। इसी के इसीलिए इसी के लिए हम लोग ऑक्सिलरी रिलेस यूज़ करते थे पहले, ठीक है। और इसका ये सब आपका इसका जो प्रोटेक्शन ऑपरेट होने से Main चीज़ है, ठीक है फ्रेंड्स। ये सब मिला के इनफैक्ट इसका अनाउंसिएशन के लिए भी कुछ इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर आप इसको देखेगा तो फ्रेंड्स नॉर्मली इसमें जो जोन है, मतलब इस फॉर एग्जांपल आपको ये Main है बैकअप पे वो डिसाइड करते हैं जोन का ऊपर, आपका सीटी का पोजीशन है ये जोन को डिसाइड करते हैं, Main जोन है या नहीं है तो बैकअप जोन है, ठीक है फ्रेंड्स। सो जैसा हम लोग पहले भी डिस्कस किया था, सो इस प्रोटेक्शन सिस्टम में जैसा आप देखेगा तो ये एक सिंपल प्रोटेक्शन है, राइट। हमको इस नीचे का जिस सीटी का पोजीशन दिख रहे हैं इससे नीचे कुछ भी आपको फॉल्ट होता है तो ये रिले ऑपरेट होना चाहिए और उससे आपको ब्रेकर को ट्रिप करना चाहिए, राइट। इस डायग्राम से आपको इतना सिंपली आपको समझ में आ रहा है, राइट। लेकिन आप इसका प्रोटेक्शन ऑपरेट होने के लिए इसका रिलायबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी को ही हम लोग पहले हमारा जो बेसिक प्रोटेक्शन का वीडियोस में हम लोग बताया था एक टॉपिक के डिपेंडेबिलिटी या रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी मतलब इस प्रोटेक्शन सिस्टम का कितना रिलायबल है या नहीं है तो डिपे इसी को ये डिपेंडेबिलिटी का नाम पे भी बोलते हैं, मतलब इसका ऊपर हम कितना डिपेंड कर सकते हैं, मतलब एक्चुअली कभी भी फॉल्ट हुआ है तो उसमें ये ऑपरेट होने का कितना परसेंट चांस है। इसका अगर हंड्रेड परसेंट चांस है, अगर कभी भी इसमें फॉल्ट आता है तो ये ऑपरेट होना चाहिए। अगर ये ऑपरेट हंड्रेड परसेंट होता है, मतलब आपको हंड्रेड इंस्टेंसेस से हंड्रेड इंस्टेंसेस में ही इसको ऑपरेट हो रहे हैं, इसको हम लोग रिलायबिलिटी या नहीं है तो डिपेंडेबिलिटी बोलते हैं इसके ऊपर, राइट फ्रेंड। सो इसका रिलायबिलिटी है बेसिकली वो किसका ऊपर डिपेंड करते हैं, वो डिपेंड करते हैं इसमें जो कंपोनेंट्स अभी यूज़ कर रहे हैं इसी का ऊपर ही डिपेंड करते हैं फ्रेंड्स, राइट। सो रिलायबिलिटी किसका ऊपर डिपेंड करते हैं, सबसे पहले रिलायबिलिटी इसका डिपेंड करते हैं इसका रिले का ऊपर, प्रोटेक्शन रिले का ऊपर, राइट। इसीलिए हमारा जितना भी हमारा प्रोटेक्शन सिस्टम में जो हमारा Main प्रोटेक्शन का रिलायबिलिटी डिपेंड करते हैं आपका Main प्रोटेक्शन रिले का ऊपर। अगर ये प्रोटेक्शन रिले सही है, अगर आपको ये फेल होने का चांस ही नहीं है, तब आपको मोस्ट ऑफ द टाइम इस पूरा प्रोटेक्शन नेटवर्क इस प्रोटेक्शन स्कीम का रिलायबिलिटी अब तो बहुत अच्छा मेंटेन होगा, राइट। सो इस Main इसका रिलायबिलिटी है इस रिले के ऊपर डिपेंड करते हैं। इसके बाद आप देखेगा तो इसका जो इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर्स है, जो इसका फीडबैक है, जिस फीडबैक से रिले काम कर रहे हैं, हमारा सीटी और पीटी का फीडबैक से, राइट। हमारा simple over current based protection से है तो ओनली सीटी है। अगर कोई डिस्टेंस रिले से ऐसा कुछ है तो आपको सीटी और पीटी दोनों का बेसिस में हमको काम कर रहे हैं, डिस्टेंस या पावर प्रोटेक्शन रिलेस कोई भी है तो। सो बेसिकली इसका जो प्रोटेक्शन ऑपर ये रिले अगर सही है, राइट, फिर इसका बाद इसका इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर ट्रांसफार्मर्स का ऊपर मतलब आपका सीटी और पीटी का इनपुट का ऊपर भी ये डिपेंड करता है इसका रिलायबिलिटी। इसीलिए सीटी और पीटी का रिलायबिलिटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसका जो जितना भी इसका केबलिंग है उसका केबलिंग भी आपको सही प्रॉपर इसका साइज़ लेना चाहिए। जो भी आपको सीटी पीटी का रिलेटेड आपका केबल्स है तो वो आपको मिनिमम 2.5 स्क्वायर एमएम का केबल लेना चाहिए और बाकी सब आप इसको 1.5 या 2.5 स्क्वायर एमएम का केबल तो ले सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। इसकी बाद है आपका Circuit Breaker का ऊपर डिपेंड करते हैं, राइट। Circuit Breaker का रिलायबिलिटी किसका ऊपर डिपेंड करते हैं, हम ऑलरेडी बताया था। Circuit Breaker हम लोग कैसे ट्रिप कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकली ट्रिप कर रहे हैं। इलेक्ट्रिकली मतलब इसका जो ट्रिपिंग कॉइल का थ्रू हम लोग हम लोग इसको ट्रिप कर रहे हैं। सो आपको ऑब्वियसली Circuit Breaker का रिलायबिलिटी डिपेंड करते हैं दो फैक्टर पे, एक इसका ट्रिप कॉइल का रिलायबिलिटी के ऊपर, अगर ट्रिप कॉइल हेल्दी है तब ये ट्रिप होगा। दूसरे इसका Circuit Breaker का ट्रिपिंग मैकेनिज्म का ऊपर, अगर इसका मैकेनिज्म फेलियर नहीं होने का चांस नहीं है तब आपको इस Circuit Breaker का रिलायबिलिटी बहुत अच्छे है, राइट फ्रेंड्स। इसके बाद अगर हम लोग डायरेक्टली इसका ट्रिपिंग दिया है तो ऐसे ही है, अगर हम लोग कोई ऑक्सिलरी रिले, राइट, हमारा 86 रिले का थ्रू इसको ट्रिपिंग दिया है तो तब उस ऑक्सिलरी रिले का रिलायबिलिटी का ऊपर भी डिपेंड करते हैं पूरा इसका पावर सिस्टम का रिलायबिलिटी, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसका पावर सिस्टम का रिलायबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्योंकि हमको हमारा सिस्टम में मोस्टली 90% केसेस में नॉर्मली ऑपरेट ही चलते हैं, नॉर्मल ऑपरेशन जोन में ही, ठीक है। फॉल्ट्स होता बहुत रेयरली होते हैं हमारा सिस्टम पे। अगर कभी भी रेयरली हो रहे हैं उसी टाइम पे अगर ये काम ही नहीं कर रहे हैं तब इसका पर्पज़ ही नहीं है, इसका पर्पज़ ही डिफीट हो गया, राइट। सो इतना इन्वेस्टमेंट किया हम लोग, सो इसीलिए इसका रिलायबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए पावर सिस्टम में इसका रिलायबिलिटी मेंटेन करने के लिए जनरली हम लोग क्या कर रहे हैं, सीटी और पीटी का रिलायबिलिटी मेंटेन करने के लिए हम लोग को सीटी का हम लोग सुपरविज़न करते हैं, पीटी का सुपरविज़न करते हैं, ठीक है। और सीटी और पीटी आप डबल भी लेते हैं कुछ कुछ जगह, और मतलब डुप्लीकेसी में लेते हैं। और रिले का केस में भी रिले का रिलायबिलिटी के लिए आप मल्टीपल रिलेस देते हैं, राइट। ऐसा आपको ब्रेकर का रिलायबिलिटी के लिए, ब्रेकर का रिलायबिलिटी देखने के लिए इसका ट्रिप कॉइल का सुपरविज़न करते हैं। Circuit Breaker का इसका अगर इसका रिलायबिलिटी के देखने के लिए इसका Circuit Breaker का ट्रिप कॉइल का सुपरविजन ही करते हैं, मैकेनिज्म का तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा है हमारा ये सब भी कर रहे हैं, इसके बाद भी ये ऑपरेट होते ही नहीं है देखने के लिए हम लोग पीरियोडिकली इसको टेस्टिंग करते हैं, राइट। सो इसका जो कभी भी आपका पावर सिस्टम नेटवर्क में इसका प्रोटेक्शन का रिलायबिलिटी डिपेंड करते हैं फ्रेंड्स, आपका पीरियोडिकली इसको टेस्टिंग करना है, राइट। पीरियोडिकली इसको टेस्ट करके ये सही से ऑपरेट हो रहे हैं, पूरा सिस्टम का इंटीग्रिटी वेल मेंटेन्ड है, वो देखना बहुत ही ज़रूरी है, राइट। अगर हमारा इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेस है तो हर एक साल में, ठीक है, इसका टेस्टिंग करना ज़रूरी है। अगर ये न्यूमेरिकल रिले है तो हर तीन साल में इसको टेस्टिंग करना इस सिस्टम का बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। वो ये एक हमारा टेस्टिंग का थ्रू, पीरियोडिकल टेस्टिंग का थ्रू इसका रिलायबिलिटी हम लोग हम लोग इंश्योर कर सकते हैं। दूसरा इसका सुपरविज़न का थ्रू, जैसे मैं बताया था जो सुपरविज़न में इसका रिले का मॉनिटरिंग है, राइट। हमारा रिले का हेल्दी है नहीं है बताने के लिए हर एक न्यूमेरिकल रिले में आपको वॉच डॉग दिया जाता है। वो वॉच डॉग को इसका रिले फेलियर कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं। सो उस रिले में आपको वॉच डॉग दिया जाता है। रिले में आपको सबसे ज़्यादा फेलियर क्या होगा फ्रेंड्स, हमारा न्यूमेरिकल रिले में आपको रिले का सबसे ज़्यादा फेलियर आपका हैंग हो जाते हैं रिले, राइट। अब बहुत बार देखा होगा रिले आपको हैंग मिलते हैं। आपको हैंग मतलब क्या है, बेसिकली हैंग है हमारा कोई भी प्रोसेसर रिलेटेड कोई भी आपका डिवाइस है उसमें आपको वॉच डॉग रहते हैं। ये बेसिकली क्या करते हैं, हमारा कोई भी अगर एक लूप में अगर आप वो बहुत इसका सेट ड्यूरेशन तक अगर एक ही लूप में अगर घूम रहे हैं, इसको हम लोग हैंग कंडीशन बोलते हैं। उसी में ही आपका वॉच डॉग का कॉन्टैक्ट मिल जाता है, उसका थ्रू हमको रिले को क्या करना है, रिले आपको फेल हो गया जैसा आपको इंडिकेशन मिल जाते हैं, राइट। अगर कोई एक पर्टिकुलर रूप में अगर एक बार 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 घूम रहे हैं तो राइट क्या होगा फ्रेंड्स, वो इसका हैंग कंडीशन बोलते हैं, राइट। हैंग कंडीशन है, उसी रूप में ये घूम रहा था। सो उसी रूप में घूम रहे हैं तो ये बिजी हो गया उसी रूप में। सो वो क्या करते हैं आपका इसमें जो भी आप इसका इसमें आपको बटन प्रेस कर रहे हैं उसको रेस्पॉन्ड नहीं करेगा, क्योंकि वो प्रोसेसर है उसी रूप में घूम रहे हैं। आपका जो करंट का ट्रिपिंग को भी ये देखेगा नहीं है, राइट, उसी रूप से बाहर ही नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है। इसीलिए ऐसा आपको कोई सेट ड्यूरेशन तक अगर एक ही रूप में अगर वो घूम रहे हैं तो उसमें आपको वॉच डॉग ऑपरेट हो जाते हैं, उसका थ्रू हमको रिले का सुपरविजन मिल जाते हैं, राइट, रिले का हेल्थ मिल मिल जाते हैं। न्यूमेरिकल रिले में यही एडवांटेज है, ये न्यूमेरिकल रिले सेल्फ डायग्नोसिस करते हैं थ्रू वॉच डॉग का मॉनिटरिंग का थ्रू, ठीक है। और इसके बाद आपको अगर ऑक्सिलरी रिलेस यूज़ कर रहे हैं तो उसका भी आपको सुपरविजन यूज़ करने से आपको इसका कॉइल का सुपरविजन यूज़ करने से आपका इसका रिलायबिलिटी मेंटेन कर सकते हैं। ऐसे हमारा ट्रिप कॉइल का ब्रेकर का लिए ट्रिप कॉइल का सुपरविजन करने से हमको इसका बहुत अच्छे से ट्रिप कॉइल का मेंटेन करने, इसका सुपरविजन करने से। इसीलिए हम लोग इलेक्ट्रिकल सिस्टम में इसका ट्रिप कॉइल का सुपरविजन स्कीम रहते हैं। इसके थ्रू हम लोग को ट्रिप कॉइल हेल्दी है नहीं है हमको कंटिन्यूसली हम लोग मॉनिटर करते हैं सुपरविजन के थ्रू। ऐसे हम लोग सीटी के लिए सीटी सुपरविजन, वीटी के लिए वीटी सुपरविजन का थ्रू हम लोग मॉनिटर करते ही रहते हैं फ्रेंड्स, राइट। सो इसकी थ्रू हम लोग को किसी का भी अगर मॉल ऑपरेशन होने का चांस हम लोग अवॉइड कर देते हैं और हमारा सिस्टम को बहुत अच्छा रिलायबल, डिपेंडेबल और हाईली सिक्योर जैसे सिस्टम को बनाना है इसको। यही एज ए रिले Engineer जैसा हमारा काम ही है, इसको बहुत हाई रिलायबिलिटी जैसे इसको मेंटेन करना है, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसीलिए हमको अगर रिलायबिलिटी का टॉपिक आया तो सबसे ज़्यादा चांस है फ्रेंड्स हमारा रिले का। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, हर जगह रिले में आपको रिडंडेंसी देते हैं, राइट। ये कहाँ लेते हैं आपको, जहाँ आपको रिले का रिडंडेंसी है, बेसिकली जहाँ आपका इस प्रोटेक्शन ऑपरेट होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। वो कहाँ होगा फ्रेंड्स, आपको जनरेटर्स का केस में। जनरेटर्स का केस में इसीलिए दे हर जगह प्रेफर करते हैं ड्यूअल रिलेस। आपको दो रिलेस तो चाहिए ही चाहिए, आपको दोनों रिले साथ में काम करेगा। अगर कोई ये कभी भी ट्रिपिंग आता है तो दोनों रिले ट्रिपिंग देते हैं, एटलीस्ट एक रिले भी अगर फेल हो गए तो दूसरा रिले से इसका ट्रिपिंग हमेशा हम इंश्योर कर सकते हैं, इसका प्रोटेक्शन का रिलायबिलिटी हम लोग इंश्योर कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। ऐसा किस, किसी किसी एप्लीकेशन में आपको और रिलायबिलिटी चाहिए तो आपको तीन रिलेस लेकर टू, अगर आपको सिक्योरिटी भी चाहिए तो आपको two out of three logic भी दे सकते हैं। मतलब आपको दो रिले, आपको तीन में कभी भी दो रिले ऑपरेट होने से आपको ट्रिपिंग दे सकते हैं। इससे आपको इस सिस्टम का सिक्योरिटी भी, आपको माल ऑपरेशन आपको अवॉइड कर सकते हैं, राइट। इसमें आपको रिलायबिलिटी तो ऑब्वियसली बढ़ जाएगा, लेकिन ये आपको जो ट्रिपिंग कमांड आ रहे हैं आपको सही ट्रिपिंग कमांड नहीं देखने के लिए आपको टू आउट ऑफ थ्री है। अगर थ्री रिलेस यूज़ करके इसमें दो रिलेस का ट्रिपिंग कभी भी आया तो उसी में हम लोग ट्रिपिंग इनिशिएट करते हैं, राइट। ऐसा करने से भी हमको क्या होगा फ्रेंड्स, हमको ये हो जाएगा, राइट। सो ये बेसिकली ये सब आपका रिलायबिलिटी के लिए। सो अगर हम लोग इसका जो Main Protection है, जैसे हम लोग बहुत, बहुत बात कर रहे हैं इसका Main Protection का बारे में, राइट। सो Main Protection मतलब अभी तक हम लोग जो बोला था वो ओवरऑल व्यू है इसका रिलायबिलिटी का ऊपर। सो अगर हम लोग Main Protection अगर बोल दिया तो Main Protection मतलब क्या है फ्रेंड, Main मतलब यही इसका Main Protection है। इस लाइन को प्रोटेक्ट करने के लिए Main चीज़ यही है। Main मतलब क्या है friends, first thing to respond. इसमें आपको फॉल्ट हुआ है तो फर्स्ट कौन रेस्पॉन्ड करते हैं, फर्स्ट कौन सी प्रोटेक्शन स्कीम रेस्पॉन्ड करते हैं, उसी को हम लोग Main Protection बोलते हैं, या इसी को हम लोग प्राइमरी प्रोटेक्शन बोलते हैं। इसको प्राइमरी या Main Protection है, ठीक है। जो फर्स्ट कौन रेस्पॉन्ड करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करते हैं, और फर्स्ट इसको कौन आइसोलेट कर सकते हैं, ठीक है।
उसको हम लोग Main Protection बोलते हैं, राइट। अगर इसका जो रिलायबिलिटी बढ़ाने के लिए हम लोग को दो रिले का थ्रू लिया था, राइट, दो रिले का थ्रू लिया तो कैसे इसको देते हैं फ्रेंड्स, हमको ऑलरेडी सीक्वेंस है, आपको क्या है एक रिले में आपको क्या हो रहे हैं, आपको basically C T P T का इनपुट आपको एक रिले में दिया और इसका ऑक्सिलरी सप्लाई और कंट्रोल सप्लाई के लिए हम लोग बैटरी चार्जर से हम लोग लिया था, ठीक है, हमारा कंट्रोल सप्लाई के लिए, राइट। अगर आपको दोनों रिले को, ठीक है, सेम सेम ये इनपुट सेम है, इनपुट्स में कोई रिडंडेंसी नहीं है, सेम सीटी को हम लोग रिले का लेवल में हम लोग रिडंडेंसी कर दिया, राइट, रिले का लेवल में रिडंडेंसी कर दिया तो सेम सीटी को सीरीज में इस, इस आर फेज में भी जाएगा और इसी सीरीज में इस आर फेज में भी जाएगा। ऐसा आप सेम सीटी को दोनों रिले में यूज़ किया और सेम पीटी को भी दोनों रिले में यूज़ किया था और कंट्रोल सप्लाई एक ही चार्जर से दिया, राइट। और ये दोनों, ये दोनों रिले में कभी भी कोई एक रिले से भी आपको ट्रिपिंग आता है ट्रिप कॉइल को, तब आपको इसका Circuit Breaker का ट्रिप मैकेनिज्म काम करेगा और इसको ट्रिप करेगा, राइट फ्रेंड। सो इसमें आपका रिडंडेंसी किसमें है, रिले का ऊपर, राइट। अगर इस सिस्टम का और रिडंडेंसी बढ़ाना है तब आपको क्या कर सकते हैं, इसका इनपुट का ऊपर भी रिडंडेंसी बढ़ा सकते हैं और इसका ट्रिप कॉइल का ऊपर भी रिडंडेंसी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसीलिए आपको बहुत सारे ब्रेकर्स में आपको डबल ट्रिप कॉइल का ब्रेकर भी आते हैं, आप इसको मांग सकते हैं, राइट, आपको जैसे ये है, राइट। इसमें क्या है, डबल ट्रिप कॉइल है, एक ब्रेकर का आपको दो ट्रिप कॉइल है, ठीक है, दो ट्रिप कॉइल है एक ब्रेकर का। सो ये दोनों ट्रिप कॉइल में कोई एक ट्रिप कॉइल, इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं देख लीजिए, दो ट्रिप कॉइल है, ट्रिप कॉइल वन को आपको रिले वन का थ्रू होते हैं और इसी को ही हम लोग दोनों को दे सकते हैं, एनर्जाइजेशन चाहिए तो चाहिए तो एक को दे सकते हैं, राइट। इसमें आप देखेगा तो इसमें रिडंडेंसी आपका इनपुट लेवल में भी है, राइट। इसका सी टी, पी टी और इसका जो कंट्रोल सप्लाई जो आ रहे हैं वो अलग से आ रहे हैं और इसका रिले टू के लिए भी अलग अलग से आ रहे हैं, अलग सी टी से आ रहे हैं, अलग पी टी से, मतलब पी टी यहाँ कॉमन कर दिया है, चाहिए तो अलग पी टी से भी दे सकते हैं, राइट। और इसका कंट्रोल सप्लाई भी दूसरा कोई बैटरी चार्जेस से ले रहे हैं, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है आपको, फॉर एग्जांपल इसका सी टी फेल होने से ये प्रोटेक्शन आपको ट्रिप नहीं होगा, क्योंकि ये सी टी हेल्दी है, ये प्रोटेक्शन आप ब्लॉक करके इसकी थ्रू आप प्रोटेक्शन ऑफर कर सकते हैं, ठीक है। अगर ये कंट्रोल सप्लाई फेल होने से आपको ये आपका स्कीम फेल नहीं होगा, क्योंकि ये कंट्रोल सप्लाई अलग से दे रहे हैं, तो इस रिले ऑपरेट करके इसको आपको ट्रिप करेगा। इवन आपको एक ट्रिप कॉइल फेल होने से भी आपको ये प्रोटेक्शन को आप हैम्पर नहीं कर सकते हैं, राइट। इससे हमको बहुत अच्छा रिलायबिलिटी बढ़ जाएगा, राइट। ये सब आपको Main Protection से विथ रिडंडेंसी और विथ हाई रिलायबिलिटी है, राइट। इतना करने का बाद भी कभी-कभी क्या होता है, अगर आपका प्रोटेक्शन ऑपरेट नहीं होते हैं, ठीक है, तब सही से ऑपरेट नहीं हो पा रहा है तो तब आपको इसके लिए कुछ बैकअप प्रोटेक्शन तो चाहिए, ठीक है। इसीलिए हमको बैकअप प्रोटेक्शन बोलते हैं। बैकअप प्रोटेक्शन में क्या होता है फ्रेंड्स, हमारा दो बैकअप प्रोटेक्शन हो सकते हैं। एक आपका लोकल बैकअप प्रोटेक्शन, मतलब जिस लोकेशन पे कर रहे हैं उसी लोकेशन पे हम लोग दूसरा कोई बैकअप प्रोटेक्शन देते हैं, या नहीं तो रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन है। अगर आपको दूसरा जगह इसका अपस्ट्रीम साइड से, अगर डाउनस्ट्रीम ट्रिप नहीं हो रही, इसका आउट अपस्ट्रीम साइड से हम लोग ट्रिप कर रहे हैं तो इसको रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन बोलते हैं, ठीक है। अगर इंडिविजुअली देखा जाए तो ये लोकल बैकअप प्रोटेक्शन है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये हमारा Main रिले है, ठीक है। इसका बैकअप रिले के लिए डेडिकेटेड सीटी के थ्रू इसका बैकअप रिले को दिया था सप्लाई। सो अगर आपको कभी भी Main रिले आपको ऑपरेट नहीं हो पा रहे हैं तब आपको बैकअप रिले सेम लोकेशन पे, राइट। ये बैकअप रिले क्या हो रहा है आपको, बैकअप रिले भी सेम लोकेशन पे है। इसकी वजह से एडवांटेज क्या है फ्रेंड्स, आपको जो आपको सिस्टम कट जाएगा, अगर इसका फेल होने से, Main प्रोटेक्शन फेल होने से जो सिस्टम इफेक्ट होगा वो आपको सेम सिस्टम आपको इफेक्ट हो रहे हैं, राइट। जो आपका फॉल्टेड सिस्टम है उसी को ही हम लोग इफेक्ट कर रहे हैं थ्रू बैकअप सिस्टम का थ्रू, बैकअप प्रोटेक्शन का थ्रू, राइट। सो इसमें आपको आ, क्या है, आपको जो एरिया जो आपको अफेक्ट होगा, ठीक है, वो आपको सेम एरिया अफेक्ट होगा जो आपको प्रोटेक्टेड एरिया है, राइट। सो और इसीलिए आपको ये लोकल बैकअप प्रोटेक्शन थोड़ा अच्छा प्रोटेक्शन है, राइट। आपको सेम लोकेशन में आपको Main प्रोटेक्शन फेल होने से, राइट, आपको Main प्रोटेक्शन है, आपको basically main protection first operate होना चाहिए, वो आपको मिनिमम सिस्टम को हमेशा आइसोलेट करना चाहिए Main प्रोटेक्शन, राइट। अगर आपको Main प्रोटेक्शन अगर ऑपरेट नहीं हुआ, बैकअप प्रोटेक्शन भी उससे उतना ही सिस्टम को आपको आइसोलेट कर रहे हैं। इसमें आपको ये प्रोटेक्शन का जो डिग्री है आपको अलग-अलग, जैसे आपको सीटी अलग-अलग यूज़ किया, इसका कंट्रोल सप्लाई और इस, ठीक है, इसका ट्रिप कॉइल अलग से, जैसे मैं यहाँ बताया था ऐसा आपको अलग ट्रिप कॉइल के थ्रू इसका बैकअप प्रोटेक्शन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, ये अलग ट्रिप कॉइल के थ्रू, राइट। तो जनरली हमारा ये प्रोटेक्शन है, हमारा लोकल बैकअप प्रोटेक्शन बोलते हैं, ये आपको प्रोटेक्शन लेवल पे है, राइट। ऐसे आपको रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन है। रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन में क्या है, अगर आपको लोकल में फिर भी काम नहीं हो पाया, फिर भी लोकल का यहाँ से आपको कट नहीं पाया था, आपको आइसोलेट नहीं कर पाया फॉल्ट को, तब आपको ये फेल होने के बाद थोड़ा टाइम डिले के बाद आपको ये ब्रेकर इसका अपस्ट्रीम आपको काटना चाहिए, राइट। अपस्ट्रीम को आपको ट्रिप करना चाहिए। सो इसका रिमोट बैकअप पे ये है, राइट फ्रेंड्स, इसका रिमोट बैकअप ये है। इसमें क्या हो रहा है, आपका जो अफेक्टेड सिस्टम है ओनली इतना ही है, लेकिन आपको ये फेल नहीं हो, इसको ट्रिप नहीं कर पा रहे, इसीलिए इसका अपस्ट्रीम ट्रिप करने से आपको बाकी जो अनअफेक्टेड सिस्टम भी इतना पार्ट है और इसमें आपको बाकी भी कितना लोड्स है वो भी आपको अननेसेसरी अफेक्ट हो रहे हैं, राइट। लेकिन अगर आपको इसमें फेल हुआ तब हमको दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, आपको फॉल्ट को फीड करके इस सिस्टम को भी आप वर्स नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आप इसको रिमोट बैकअप प्रोटेक्शन का थ्रू इसको ट्रिप कर सकते हैं, Right friends. So remote backup का थ्रू इसको ट्रिप कर सकते हैं। लेकिन आप अभी तक देख लीजिए इसमें दोनों का केस में हम लोग हर तरफ से हम लोग रिडंडेंसी दे दिया, सीटी का तरफ से, रिले का तरफ से, ट्रिप कॉइल का तरफ से दिया, राइट। लेकिन आपको बहुत बार क्या होता है, इसका ट्रिप मैकेनिज्म अगर फेल हुआ, ठीक है, मतलब ब्रेकर ही फेल हुआ, आपको ये सब सही से काम कर रहे हैं, इसके बाद अगर आपको ब्रेकर ही फेल होगा तब आपको क्या करना है फ्रेंड्स। सो इसी के लिए हमको अलग प्रोटेक्शन है, आपको Local Backup Breaker है, ठीक है, Local Breaker Backup पे प्रोटेक्शन, और इसी को ही आपको Circuit Breaker Failure Protection का नाम पे बोलते हैं, राइट, ठीक है। इसी को हम लोग LBB नहीं है तो CBF protection, Local Breaker Backup Protection या नहीं है तो Circuit Breaker Failure Protection का नाम पे इसको बुलाते हैं फ्रेंड्स, राइट। ये होता क्या है फ्रेंड्स, ये आपको LBB protection है, आपको ये ओवरव्यू में मैं आपको बता रहा हूँ फ्रेंड्स, लेकिन इसका ये LBB protection आपको यूनिक नहीं रहते हैं, एक एक जगह इसका ऑपरेटिंग फिलॉसफी, इसका action of mode of action अलग अलग हो सकते हैं। वो अगर आपको नॉर्मल स्विच बोर्ड है अलग हो सकते हैं, या आपको डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है अलग हो सकते हैं, या आपको जनरेशन बोर्ड है इसका मोड ऑफ एक्शन अलग हो सकते हैं, राइट। लेकिन एक्चुअली इसका क्या काम है फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैं एक स्विच बोर्ड लिया, इसमें एक ही इनकमर है स्विच बोर्ड में, एक ही इनकमर है और इतना सारे आपका आउटगोइंग फीडर्स है, ठीक है, इतना आउटगोइंग फीडर्स है। फॉर एग्जांपल इस ब्रेकर में, इस ब्रेकर में आपको शॉर्ट सर्किट हुआ, फॉल्ट हुआ था, ठीक है, फॉल्ट हुआ है तो सबसे पहले इस रिले ऑपरेट होना चाहिए यहाँ का और इसको ट्रिप करना चाहिए, राइट। यहाँ आपको आ, क्या है आपका लॉक, मतलब आपको जो इसका रिडंडेंसी लेवल यहाँ मेंटेन किया है सब रिले का लेवल में, सीटी का लेवल में, ठीक है, इसका कंट्रोल सप्लाई का लेवल में हम लोग सारे रिडंडेंसी मेंटेन किया, लेकिन इसका मैकेनिज्म ही फेल हुआ, ठीक है, या नहीं है तो इसका ट्रिप कॉइल ही फेल हो गया, ठीक है। तब क्या होगा फ्रेंड्स, ये ब्रेकर ही अगर बंद नहीं हो रहे हैं, ब्रेकर बंद नहीं होगा तो क्या होगा, इसको आइसोलेट ही नहीं कर सकते, क्योंकि ब्रेकर में कोई रिडंडेंसी हम नहीं डाल सकते, क्योंकि जब तक ब्रेकर का पोल नहीं ओपन होगा तब तक ये इसका फॉल्ट है आइसोलेट ही नहीं हो पाएगा, राइट। सो इसको ब्रेकर का लेवल पे कोई रिडंडेंसी नहीं है, सो इसका ब्रेकर का कुछ फेलियर प्रोटेक्शन होना चाहिए, राइट। सो अगर आपको कभी भी ऐसा चीज़ हुआ, फिर इसमें इसका इस केस में क्या हो रहा है आपका, ये ब्रेकर आपको ऑपरेट होना चाहिए लेकिन ऑपरेट नहीं हो रहे हैं। इसमें आपको क्या करना है, आपका Local Backup Breaker Protection है या Circuit Breaker Failure Protection है, कुछ इनिशिएट होना चाहिए और वो इनिशिएट होकर इसका बैकअप ब्रेकर कौन है फ्रेंड्स, इसको बंद करने से तो कुछ नहीं होगा, इसको ब-, क्या बंद करना है, इस फॉल्ट को फीड नहीं करना चाहिए, तो इस स्विच बोर्ड में कितना भी सोर्सेस है उसको काटना चाहिए, सोर्स से सबको काटना चाहिए और इसको बैक फीड है नीचे के पीछे की तरफ से बैक फीड काटने के लिए ये सिंपली सारे के सारे ब्रेकर को इसमें काटना है। लाइक आपको बस डिफरेंशियल प्रोटेक्शन जैसे होते हैं ऐसे ही है, ठीक है। सो इनडायरेक्टली ये लोग क्या करते हैं, लोकल बैकअप ब्रेकर प्रोटेक्शन में आपको कभी भी इसमें आपको ब्रेकर फेलियर डिटेक्ट किया तब आपको बस डिफरेंशियल का जो प्रोटेक्शन का जो रिले ऑक्सिलरी रिले है उसी को ही आपको इनिशिएट कर देते हैं। उसमें क्या होता है हमारा बस डिफरेंशियल प्रोटेक्शन में भी जो आपका सोर्स है, लाइक हमारा इनकमर सोर्स है, सोर्स है तो क्या करना है उसमें आपको 86 ऑपरेट होगा और बाकी सब में आपको डायरेक्ट ट्रिपिंग में बंद हो जाएगा, ठीक है। अगर इसमें और भी कुछ सोर्स है तो वो भी आपको जो भी सोर्स है उसमें 86 ऑपरेट होगा, बाकी में डायरेक्ट ट्रिप का थ्रू इसको बंद कर देते हैं एज पर फिलोसफी है। कुछ कुछ रिले Engineer सबको 86 का थ्रू ट्रिप कर देते हैं, सबका 86 का थ्रू ट्रिप करने से भी कोई हेडेक नहीं है, लेकिन आपका सोर्स में तो ज़रूर 86 आना चाहिए। सोर्स में तो ज़रूर जब तक आपका हैंड रीसेट नहीं करोगे तब तक इसको इस ब्रेकर को दोबारा ऑन नहीं कर सकते, ऐसे होना चाहिए। इसीलिए जो सोर्स है जिसमें आपको पोटेंशियल सोर्स है उसको आपको 86 आना ही आना है इसमें, राइट फ्रेंड। सो अभी आपको ये मोड ऑफ एक्शन क्या है, ये ब्रेकर फेल होने से आपको सारे ब्रेकर को काटना है, राइट। सो आपको ये ब्रेकर फेल हो गया वो कैसे डिटेक्ट करेंगे फ्रेंड्स, ये डिटेक्ट कैसे करेंगे, ये डिटेक्ट करने के लिए हमारा मेथड है यही है कि कभी भी अगर इसमें फॉल्ट हुआ, फॉल्ट हुआ मतलब क्या है आपका रिले अगर फॉर एग्जांपल फॉल्ट पे ऑपरेट हो गया, या नहीं तो इसका ऑक्सिलरी रिले है जो 86 रिले है अगर वो पिक हो गया, ठीक है, पिक होने का बाद भी अगर इसका ब्रेकर का कांटेक्ट फिर भी आ रहे हैं हमको थोड़ी देर डिले का बाद, फिर भी इसका ब्रेकर ऑन का कांटेक्ट आ रहे हैं, ठीक है, और इसमें जो ब्रेकर ऑन का कांटेक्ट आ रहे हैं मतलब क्या है, ये ब्रेकर का फेलियर है मैकेनिज्म, इसमें एक्चुअली ट्रिपिंग जा रहे हैं लेकिन ब्रेकर ट्रिप नहीं हो रहे हैं, ठीक है, इसकी थ्रू इसको इनिशिएट करते हैं, राइट। इसमें और रिडंडेंसी बढ़ाने के लिए ब्रेकर का कांटेक्ट आया और इसका जो करंट है, जो इसका जो LBB प्रोटेक्शन का जो ओवर करंट सेटिंग है, ठीक है, इससे ऊपर सेटिंग है, मतलब इसका ऊपर मतलब इसका सेटिंग क्या रखते हैं जनरली नॉर्मल इसका लोड करंट है इससे ऊपर रखते हैं, ठीक है। अगर मतलब आपको 86 आया इसका, लेकिन इसका ब्रेकर ओपन नहीं हुआ और करंट है जो LBB प्रोटेक्शन सेटिंग से ऊपर है, तब इसको LBB इनिशिएट कर देते हैं, उसमें आपको बस डिफरेंशियल ट्रिपिंग जैसा सारे ब्रेकर को इसको ट्रिप कर देते हैं, राइट फ्रेंड्स। ये आपको लोकल बैकअप ब्रेकर प्रोटेक्शन बोलते हैं, ये आपको सिंगल स्कीम में, राइट। सो आपको यही हम बता रहे हैं, ये आपको इनिशिएशन कैसे हो रहा है Circuit Breaker फेलियर या नहीं है तो लोकल बैकअप ब्रेकर का आपको 86 है या नहीं है तो रिले का प्रोटेक्शन है, ये दोनों में कोई आपको ऑपरेट हो गया, ये दोनों में कोई एक, इसकी बाद भी ऑपरेट होने का बाद भी अगर आपको Circuit Breaker अभी भी ऑन है और इसका जो करंट सेटिंग है LBB का, इसका इस सेटिंग से ऊपर है, करंट है नॉर्मल करंट से ऊपर है, मतलब क्या है आपका Circuit Breaker का फेलियर को आप इनिशिएट कर सकते हैं और इसमें थोड़ा सा टाइम डिले देना पड़ेगा आपको। ब्रेकर मतलब आपको ब्रेकर का ट्रिप कॉइल का सप्लाई मिलने के बाद भी इसका जो ऑपरेशन के लिए जो टाइम लगेगा, राइट फ्रेंड्स, वो ऑपरेशन टाइम डिले के लिए हम लोग थोड़ा सा टाइम डिले इसको देते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ आपको इसमें जो इतना टाइम डिले देने के बाद भी आपको अगर ये नहीं हो रहे हैं, ठीक है, वो टाइमर ऐसे सेट करते हैं आपको ब्रेकर ओपनिंग टाइम प्लस हमारा प्रोटेक्शन रिले का रीसेट टाइम प्लस कुछ सेफ्टी मार्जिन डालकर इसमें आप इसको टाइम डिले देते हैं अराउंड 300 मिली सेकेंड, राइट। सो आपको अगर इसमें उतना का बाद भी अगर ये दोनों ऑपरेट होने के बाद टाइम डिले स्टार्ट होगा, उस टाइम तक जो 300 मिली सेकेंड है उस टाइम तक आपको ये दोनों आ रहे हैं, ब्रेकर ऑन का फीडबैक भी आ रहे हैं और आई ग्रेटर स्टार्ट भी आ रहे हैं, तो क्या करेगा आपको Circuit Breaker का फेलियर इनिशिएट करेगा, उसमें आपको सारे के सारे ब्रेकर को बस डिफरेंशियल ट्रिपिंग का थ्रू इसको इनिशिएट करेगा। अगर इसमें आपको बोर्ड में बस डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है ही नहीं है तो जैसे बस डिफरेंशियल में करते हैं ऐसे आपको सारे ब्रेकर को इसमें ट्रिप करना है, राइट फ्रेंड्स। सो ट्रिप करना पड़ेगा थ्रू ऑक्सिलरी रिलेस, ठीक है फ्रेंड्स। सो आपको एक सिंगल इनकमर का स्कीम में, राइट, अगर आपको डबल इनकमर है, डबल इनकमर है तो क्या करना है, इसमें भी फॉर एग्जांपल इस रिले है, ठीक है, इसमें आपको प्रोटेक्शन मतलब इसमें आपको कोई फॉल्ट हुआ, राइट, फॉल्ट हुआ है लेकिन आपको सेम सीक्वेंस है, अगर ये है, ठीक है, फॉल्ट होने से 86 ऑपरेट हो गया, मतलब सबसे पहले रिले ऑपरेट हो गया, रिले ऑपरेट होकर 86 ऑपरेट हो गया, ठीक है, इसलिए दोनों में कोई भी आया, ठीक है, इसके बाद जो टाइम डिले दिया है हम लोग 300 मिली सेकेंड, इसकी बाद भी आपको ब्रेकर का ऑन कॉन्टैक्ट आ रहा है और करंट का सेटिंग से ऊपर है, ठीक है, करंट का सेटिंग का ऊपर है, तो क्या करेगा इसमें आपको Circuit Breaker failure initiate करेगा और उसमें आपको जितना भी सोर्स है उसको काट देगा। सोर्स में क्या है, अभी इनकमर भी है और बस कपलर भी है, बस कपलर भी यहाँ सोर्स हो सकते हैं, राइट फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आपको कभी भी बस कपलर ऑन है तो आपको बस कपलर को भी काटना पड़ेगा क्योंकि इससे आपको फीड कर सकते हैं, राइट। सो यहाँ एक ही चीज़ डिफरेंट है, इनकमर आउटगोइंग के साथ आपको बस कपलर को भी ट्रिप करेगा, ठीक है। अगर ये आपका फॉल्ट इस साइड में भी कोई हो तो आपको बस कपलर ट्रिप करेगा, मतलब इररेस्पेक्टिव ऑफ कोई भी फीडर है, दोनों सेक्शन में किसी का भी फीडर में आपको Circuit Breaker failure initiate हुआ है तो आपको बस कपलर का तो ट्रिपिंग जाएगा ही जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये आपका दो इनकमर का स्कीम है, दो इनकमर वन बस कपलर स्कीम में, राइट।
नेक्स्ट है हमारा जनरेशन बोर्ड में क्या होते हैं। जनरेशन बोर्ड में फॉर एग्जांपल कभी भी आपको फॉल्ट हुआ है फ्रेंड्स, फॉल्ट मतलब आपको जैसे डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में जो जा रहा है इसका केबल डिफरेंशियल ऑपरेट हुआ है, for example cable differential operate हुआ है तो उसमें आपको क्या करना है, केबल डिफरेंशियल ऑपरेट हुआ, केबल डिफरेंशियल ऑपरेट होने के बाद ये ब्रेकर को आपको ट्रिप करना है, लेकिन ये ब्रेकर ट्रिप नहीं हो पाया, ठीक है, और इतना टाइम डिले के बाद भी इसका करंट कम नहीं हुआ और ब्रेकर का ऑन फीडबैक गया नहीं है। तब आपको क्या करना है, इस बोर्ड में कितना भी आपका सोर्सेस है ये सब में आपको एटी सिक्स का थ्रू ट्रिप करना है और बस कपलर को भी ट्रिप करना है और इसका आउटगोइंग को ट्रिप करना है, right friends. So simply just like हमारा बस डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है, इनफैक्ट उसी में ही इसका ट्रिपिंग इनिशिएट कर देते हैं हम लोग, इसको ऑपरेट कर देते हैं, राइट। सो LBB protection का भी है फ्रेंड्स। LBB protection में हमको और रिलायबिलिटी बढ़ाने के लिए जनरली LBB protection में हम लोग क्या करते हैं, LBB protection के लिए अलग सीटी इनपुट लेते हैं। LBB में तो अलग रिले लेकर, अलग सीटी अलग रिले, मतलब डेडिकेटेड सीटी डेडिकेटेड रिले, ठीक है, लेकर और इसकी थ्रू हम लोग इसको करने से इसका रिलायबिलिटी और अच्छा बढ़ जाएगा LBB का, ठीक है। ऐसे बाकी प्रोटेक्शन जैसे ही ऐसा आप इसको LBB में भी आप इसका रिले का लेवल में रिडंडेंसी लेकर, सीटी का लेवल में रिडंडेंसी लेकर इसका LBB protection का स्कीम का इसका रिलायबिलिटी और बढ़ा सकते हैं, राइट। सो ये बेसिकली इसका आउटगोइंग फीडर में, राइट। अगर फॉर एग्जांपल जनरेटर ब्रेकर में अगर ये ब्रेकर फेलियर इनिशिएट हुआ तब, तब भी आपको सेम चीज़ होना चाहिए, ठीक है, आपको सारे के सारे को काटना चाहिए इसको। बेसिकली इसका बैकअप ब्रेकर से ये बाकी सब इसका जो बै-, इसका बैकअप ब्रेकर क्या होगा, इसमें आपको सेक्शन वन में जितना भी ब्रेकर्स कनेक्टेड है वो सारे इसका बैकअप ब्रेकर्स हैं, राइट फ्रेंड्स। ऐसा आपको कुछ भी हुआ तब आपको इसका बैकअप ब्रेकर का तो इसको आइसोलेट करना चाहिए। तो ये है फ्रेंड्स हमारा सर्किट ब्रेकर फेलियर प्रोटेक्शन या नहीं है तो Local Breaker Backup Protection है फ्रेंड्स, राइट। आई होप आपको क्लियर हो गया, हो गया होगा फ्रेंड्स। हमारा साथ आगे भी बनाता रहिए for more and interesting videos. Thank you friends.